आईपियल 2030 के लिए तयारियां जोरो शोरो से चल रही है VCCI के साथ सभी टीमों ने अपनी प्लानिंग पर काम करना शुरू कर दिया है दिसंबर के आखरी हफते में मिनी आक्षन होना है और सभी टीम के मालिक चाहेंगे कि इस आक्षन में अपनी टीम को मजबूत किया जाए सभी टीमों ने अपने टारगेट खिलाडियों के लिस्ट तयार कर ली है आज हम आपको बताते हैं कि लखनो सुपर जाइंट्स किन खिलाडियों को इस आक्षन में टारगेट कर सकती है जिससे उसकी मजबूती और भी ज्यादा बढ़ जाए इस सीजन एक बार फिर से टीम की नजर इस साल पहले IPL ट्रॉफी पर है आपको बताते चलें कि टीम पिछले ही सीजन IPL में आई थी हलाकि टीम ने एवरज ही खेल दिखाया था अब कि अल्राहूल की टीम धूम मचाने को तयार है सबसे पहले बात करते हैं सैम बिलिंग्स की सैम बिलिंग्स इंग्लैंड के शानदार विकेट कीपर बले बाज है कुलकाता की टीम से पिछले सीजन तक खेलते वे नजर आये थे लेकिन इस बार टीम ने उन्हें अपने साथ नहीं चोड़ा है ऐसे में लखनाओ की टीम एक विकेट कीपर बले बाज पर अपने नजर बना कर रखी है सैम बिलिंग्स के आईपिल करियर की बात करें तो 30 मैचों में 503 रन बना चुके हैं इसमें उनका सरवाधिक स्कोर 56 रहा है अब देखने वाली बात होती है कि केल राहूल का ये फैसला कितना ठीक होता है अब बात करते हैं मयां गगरवाल की मयां गगरवाल लखनाओ की टीम के दूसरे टारगेट प्लियर है पिछले सीजन तक पंजाब के लिए कप्तानी करने वाले मयंग अगरवाल इस सीजन दूसरी टीम के साथ खेलते वे नजर आ सकते हैं अब देखने वाली बात होती है कि लगनव का फैसला कितना टीम के हित में आता है मैं गग्रवाल के आईपियर करिया की बात करें तो मैं गग्रवाल ने 123 मैचों में 2331 रन बना चुके हैं कैसा लगा ये वीडियो कॉमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं साथे साथ देश दुनिया के तमाम छोटी से बड़े खबरों के जानकारी के लिए बने रहें न्यूज नेशन के साथ